आज हम जो बैगन की रेसिपी शेयर कर रहे हैं वो एकदम यूनिक है। इन्हें आप स्टार्टर के रूप में, tea time snacks में या ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी व चटपटे लगते हैं। इस रेसिपी के लिए मैंने चार लंबे वाले बैगन लिए हैं। काले या हरे कोई सा भी बैगन ले सकते हैं। तो सबसे पहले इनको इस तरह से छील लीजिए। देखिए, सभी बैगन को मैंने छीलकर तैयार कर लिया है। अब एक बैगन लीजिए, इसको चॉपिंग बोर्ड या किसी प्लेट के ऊपर रखिए और चाकू से इस तरह से पतला पतला लंबा लंबा काट लीजिए। ये काम सावधानी से करिएगा जिससे हाथों पर चाकू ना लगे। तो देखिए, बैगन को हम इस तरह से काटेंगे जिससे डंठल के हिस्से पर ज्वाइंट रहे और नीचे की तरफ खुला। अब बैगन को पलट लीजिए और उसके दूसरे साइड से भी इस तरह से पतला पतला काट लीजिए। तो देखिए, इस तरह से हमने बैगन को काट लिया है। एक बैगन को और काट कर मैं दिखा देती हूँ। जैसे हम आलू के फ्रेंच फ्राई के लिए काटते हैं उसी तरह से हमें इन्हें पतला पतला लंबा लंबा रखना है। ये देखिए, इस तरीके से सभी बैगन को काट कर तैयार कर लीजिए। अब एक बड़े बर्तन में दो गिलास पानी ले लीजिए और इसके अंदर एक चम्मच नमक डाल दीजिए। नमक को पानी में मिक्स कर लीजिए। अब इसके अंदर बैगन डाल दीजिए। पानी में बैगन डालने पर बैगन ऊपर की तरफ हो जाते हैं, तो इन्हें अच्छे से पानी में डूबे रहने के लिए इनके ऊपर एक भारी बर्तन रख दीजिए। अब एक बर्तन में हम एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसके अंदर तीन से चार चम्मच पानी डालेंगे और इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच अरारोट। इसकी जगह कॉर्नफ्लोर या चावल का आटा भी ले सकते हैं। अब हम एक चम्मच मैदा डाल रहे हैं, ये बाइंडिंग का काम करेगा। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ा पानी हम इसके अंदर और डालेंगे और इन्हें मिला लेंगे। पहले थोड़ा पानी डालकर इन्हें मिक्स करिएगा जिससे इसमें कोई लम्स ना रहे।
तो थोड़ा पानी मैंने और डाला है इसके अंदर और देखिए इस तरह का हमें ये घोल तैयार करना है। इधर बैगन को नमक के पानी में भिगोए हुए 10 मिनट हो गए हैं और ये देखिए बैगन बिल्कुल भी काले नहीं पड़े हैं और जो बैगन के लच्छे हैं वो थोड़े हार्ड हो गए हैं। तो बैगन को पानी से निकालने के बाद हम इन्हें किचन टॉवल से इस तरह से पोंछ लेंगे। हल्के हाथों से पोंछेंगे जिससे इसके लच्छे टूटे नहीं। तो इस तरह से पोंछने के बाद हम एक बैगन लेंगे और इनको हम इस घोल में डिप करेंगे। चम्मच से इसके अंदर ये मसाले वाला घोल डालेंगे जिससे एक एक लच्छे पर ये मसाले लग जाएं। ये घोल बैगन के ऊपर अच्छे से लिपट गए हैं। तो अब हम एक प्लेट में ब्रेड क्रम्स लेंगे और इसके अंदर ये बैगन डालेंगे और ब्रेड क्रम्स को हम इसके ऊपर लगाएंगे इस तरह से, जिससे एक एक लच्छे ब्रेड क्रम्स से कोट हो जाए। इस तरह से लगाकर हम प्लेट में रखते जाएंगे। तो देखिए सभी बैगन को हमने बनाकर तैयार कर लिया है। कढ़ाई में मैंने ऑयल भी गरम कर लिया इधर। इसके अंदर ये बैगन डालेंगे। ध्यान रखिएगा बैगन डालते समय तेल अच्छा गरम हो, नहीं तो ये बैगन सॉफ्ट पड़ जाएंगे और ऑयली हो जाएंगे। हाई फ्लेम पर हम बैगन को दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। बैंगन नीचे की तरफ से हल्का ब्राउन हो गया है तो हम इन्हें पलट लेंगे और दूसरे तरफ से भी दो से तीन मिनट तक सेक लेंगे। दूसरे तरफ से भी इनका कलर हल्का ब्राउन हो गया है तो हम इन्हें निकाल लेंगे। थोड़ी देर हम इस तरह से रखेंगे जिससे एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। उसके बाद हम इन्हें टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। सभी बैगन को हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए मैंने इस रेसिपी को बैंगन फिंगर फ्राइज नाम दिया है। आप इस रेसिपी को क्या नाम देंगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये बैंगन फिंगर फ्राइज बहुत ही क्रिस्पी, चटपटे और टेस्टी बनते हैं। तो चलिए अब हम इन्हें तोड़कर दिखाते हैं। ये देखिए ये कितने क्रिस्पी बने हैं।
अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो इस रेसिपी को धनिए की चटनी के साथ या टोमेटो सॉस के साथ आप सर्व कर सकते हैं tea time snacks के रूप में। थोड़ा सा हम टोमेटो सॉस डाल रहे हैं। टोमेटो सॉस और धनिए की चटनी के साथ ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। गर्मा गर्म बैंगन के इन लच्छों के साथ थोड़ी सी चीज़ भी डालकर और इन्हें सर्व करिए। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रेसिपी है। ट्राई करिएगा और कमेंट में अपने सुझाव ज़रूर दीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और नए नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।